हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 5 January 2024 और the Hindu newspaper analysis में आपका स्वागत है। आज की जितने भी इम्पोर्टेंट न्यूज़ और एडिटोरियल होंगे वो इस वीडियो के थ्रू डिस्कस करेंगे। अगर आप इस Newspaper की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं आपको मिलेगी टेलीग्राम पर, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, या सीधा parivartan IAS Academy टेलीग्राम पर लिखकर भी आप लोग सर्च कर सकते हैं। सबसे पहले बात करेंगे आ, कतर के अंदर जिन आठ भारतीय जो फॉर्मर नेवल पर्सन थे उनको सज़ा सुनाई गई थी। पहले ये कैपिटल पनिशमेंट की सज़ा थी, बाद में इसको चेंज कर दिया गया। अब उनको 60 दिन का टाइम मिलेगा कि जो इनको सज़ा सुनाई गई है इसको ये चैलेंज कर सकते हैं। 2022 का एक केस है, अगस्त 2022 में इनको अरेस्ट किया गया था। अरेस्ट करने के पीछे क्या वजह थी अभी तक बहुत ज़्यादा क्लैरिफिकेशन दोनों गवर्नमेंट ने, न तो भारत ने न ही कतर ने दी है। आ, कुछ रिपोर्ट्स में कहा गया कि इनके ऊपर जासूसी के एलिगेशन थे। फिलहाल अगर हम बात करें इसमें एग्जैक्ट क्या हो रहा है क्या नहीं, तो इसमें 28 दिसंबर को कोर्ट की वर्डिक्ट आई थी जिसमें जो डेथ सेंटेंस है उसको चेंज कर दिया गया था। हालांकि अभी भी अगर हम बात करें दोनों मिनिस्ट्रीज, दोनों सरकार इसमें बहुत ज़्यादा सिक्रेसी को मेंटेन कर रखी है। और इसी कॉन्टेक्स्ट में अगर हम बात करते हैं आ, तो यहाँ पर मिनिस्ट्री ने बताया कि जो इसके अंदर डॉक्यूमेंट्स है वो सीक्रेट डॉक्यूमेंट वो तो नहीं बता सकते, लेकिन ये श्योर है कि सज़ा चेंज कर दी गई है और 60 दिन का इनको टाइम मिलेगा। जैसा कि हमने बताया था कई तरह के ऑप्शन हमारे पास हैं इस पूरे सिनेरियो में। पहला अगर हम बात करें, एक अपील जो की जा सकती है यहाँ पर इनकी जो हाईएस्ट कोर्ट है उसके अंदर। इसके अलावा एक अपील हो सकती है इनके जो हाई जो अमीर होते हैं हाईएस्ट लेवल पर वो भी माफ़ कर सकते हैं। और थर्ड होती है जब हम इनको एक तरीके से 2015-16 में जो एग्रीमेंट हुआ था कि ये इनको जो सज़ा सुनाई जाए ये भारत में कंप्लीट कर पाए। थर्ड वाला ऑप्शन शायद लास्ट ऑप्शन होगा, क्योंकि उसका सीधा मतलब ये होगा कि इन, इन इन्होंने जो सज़ा जो इनको सुनाई गई वो इन्होंने एक्सेप्ट करी, इसको चैलेंज नहीं किया जा सकता और वो उनको कंप्लीट करनी पड़ेगी। कतर क्यों इम्पोर्टेंट है? कतर हमारे लिए एक इम्पोर्टेंट रीजनल प्लेयर है, एनर्जी का इम्पोर्टेंट की सप्लायर है और सबसे इम्पोर्टेंट क्या है कि सात लाख भारतीय यहाँ पर रहते इस कंट्री के अंदर। इसलिए दोनों कंट्री बहुत ही सिक्रेसी से इस काम को इन्होंने किया है, बहुत ज़्यादा पब्लिक डोमेन में कमेंट नहीं किए इस इशू को लेकर। और उसके बाद हम पढ़ रहे हैं कि यहाँ पर ये आ, ये जो साठ दिन मिलेंगे इनको चैलेंज करने को लेकर जो अभी कोर्ट की जजमेंट आई है। इसके बाद हमने पढ़ा कि ईरान के अंदर दो ट्विन ट्विन अटैक होते हैं, ट्विन बॉम्ब अटैक होते हैं और उसके बाद इस्लामिक स्टेट ने इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी ली कि भाई हमने किया, जो करना करो। अब इसमें कई सारी चीज़ें हैं। ये वाला एरिया ऑलरेडी एक डिस्टर्ब्ड एरिया है और ये कोई पहली बार नहीं है। और अब क्योंकि इसराइल हमास के अंदर वॉर हो रहा है तो ये वॉर के इम्पैक्ट जो है वो ओवरऑल फील रहे हैं। हालांकि ईरान के ऊपर अटैक की रिस्पॉन्सिबिलिटी ली है इस्लामिक स्टेट ने जो बहुत पहले ऑर्गेनाइज हुआ था सीरिया इराक में, अब यहाँ से ये आ, आ, निकल कर चला गया कुछ एरियाज़ में, अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में कहीं ना कहीं प्रेजेंस अफगानिस्तान के अंदर भी रिपोर्ट्स आती है कि देखने को मिलती है। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं, ईरान ने कहा कि नहीं, हम नहीं मानते कि इस्लामिक स्टेट ने कोई इस तरह का अटैक किया होगा। वो एलिगेशन जो यूएस और इसराइल पर लगाते हैं क्योंकि उनके रिलेशन बहुत अच्छे है नहीं। तो इसके बारे में पढ़ते हैं कि क्या है एग्जैक्टली। सबसे पहले तो इनके जो आ, जो एलिट रेवोल्यूशनरी गार्ड है और फर्स्ट वाइस प्रेसिडेंट है, उन्होंने कहा कि हम भाई बदला लेंगे इसका। और यहाँ पर लोग इकट्ठा थे बेसिकली। और 2020 में जब आ, इनके कमांडर थे कासिम सुलेमानी, और उनके उनकी एक तरीके से डेथ हुई थी, उसकी एक तरीके से डेथ एनिवर्सरी थी। अब इस्लामिक स्टेट क्यों इसके अगेंस्ट है? क्योंकि इस्लामिक स्टेट का मानना है कि इन्होंने, ये जो व्यक्ति है कासिम सुलेमानी, इन्होंने शिया मिलिशिया को इकट्ठा किया और इराक के अंदर जो फाइट करी बेसिकली इस्लामिक स्टेट को बाहर निकालने में। ईरान के अथॉरिटी ने नंबर जो रिवाइज कर दिया है। इन्होंने कहा कि 1979 में जो इस्लामिक रेवोल्यूशन के बाद ये ब्लडिस्ट अटैक है और इस्लामिक स्टेट ने इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी ली है। स्टेटमेंट रिलीज़ करी गई ईरान के द्वारा भी कि भाई आ, ये डेफिनेटली ये स्ट्रॉन्गली कंडेम किया जाना चाहिए, एक हीनियस और इनह्यूमन क्राइम है। आ, दिक्कत अब कई सारी है जिसको लेकर हम एक एडिटोरियल वहाँ पर भी पढ़ेंगे कि ईरान जो इस टाइम पे दुनिया में वेस्टर्न एशिया में इसराइल को चैलेंज करना चाहता है, उसके इंटरनल इश्यूज़ भी बहुत ज़्यादा है। और इस रीजन में अगर हम बात करेंगे तो हर कंट्री के अपने इश्यू है। ईरान मान लेते हैं इस रीजन में DEFENCE में अगर थोड़ा सॉलिड है तो ईरान की इकोनॉमी कोलैप्स कर रही है और ईरान में इंटरनल इश्यूज़ बहुत ज़्यादा है, तो ईरान के लिए बड़े चैलेंज है। सऊदी अरबिया और यूएई के पास पैसा बट DEFENCE नहीं है सॉलिड। सीरिया और इराक अपने सिविल इश्यूज़ के अंदर उलझे हुए हैं। यमन के अंदर एक तरीके से आ, खुद एक सिविल वॉर है। ओमान बहुत छोटा सा कंट्री है, ये अपने आप में मस्त रहता है, इसको दुनिया से ज़्यादा फ़र्क पड़ता नहीं है। हाँ डेफिनेटली कुछ कमेंट्स होते हैं बट ये जनरली अपनी पॉलिसी को जो है बैलेंस करने की फॉलो करता है। इसके बाद अगर हम बात करें कुछ और पेजेस पर जो इम्पोर्टेंट न्यूज़ है, हम लोग उसको आइडेंटिफाई करेंगे और उसके बारे में पढ़ेंगे कि क्या उसके सिग्निफिकेंट हो सकते हैं। अगर हम अगले कुछ पेजेस के बारे में आइडेंटिफाई करें, एग्ज़ाम ओरिएंटेड न्यूज़ को एनालिसिस करें तो उसमें कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हमें मिलेगी। इसमें पेज नंबर फोर पे अगर हम बात करें, अभी यूनाइटेड स्टेट ने एक रिपोर्ट पब्लिश करी थी कि भाई भारत के एजेंसी या भारत के कोई व्यक्ति जो है यूएस के अंदर जो पानू करके इनका एक, एक खालिस्तानी लीडर है बेसिकली जो एक्टिव है यूएस के अंदर, उनकी हत्या का प्रयास किया गया था। और इसमें निखिल गुप्ता एक नाम सामने आया था, निखिल गुप्ता को चेक रिपब्लिक ने बेसिकली अरेस्ट किया था, जिसके अभी प्राइम मिनिस्टर जो है या प्रेसिडेंट जो भी है वो इंडिया में आएंगे। और अब इस सिनेरियो में सुप्रीम कोर्ट में एक पिटीशन फाइल करेगी कि भाई इनको जो है वो इस इसके बारे में एक तरीके से पिटीशन फाइल करेगी। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हम इस तरह की पिटीशन को नहीं सुनेंगे, क्योंकि ये जो इशू है वो इंटरनेशनल लॉ और सॉवरेनिटी ऑफ कोर्ट्स के बारे में है और एज़ पर वीना कन्वेंशन ये स्ट्रिक्टली जाता है। इसके अलावा जहाँ पर भी जिस व्यक्ति को अरेस्ट किया गया, डिटेन किया गया, वहाँ की जो जुडिशरी है वो इसको डील करेगी। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट का स्टेटमेंट अगर हम बात करें तो उन्होंने कहा कि ये बहुत ही सेंसिटिव मैटर है और इसमें गवर्नमेंट डिसाइड करेगी कि क्या किया जाना चाहिए और क्या करना है। इसमें ये बेसिकली जुडिशरी के एरिया से ही बाहर है, अगर कोई व्यक्ति बाहर डिटेन होता तो उसको वापस लाना नहीं लाना ये तो आ, वहाँ की सरकार या भारत सरकार बेसिकली डिसाइड करेगी। इसके बाद यहाँ पर एक छोटी सी न्यूज़ है, इलेक्शन कमीशन ने ट्वीक किया है कि भाई हम न्यू पार्टीज़ के सिंबल जो होते हैं, इलेक्शन कमीशन का एक इम्पोर्टेंट काम है कि जो इलेक्शन लड़ने वाली पार्टी है उनको सिंबल दिया जाए। इसमें वो पॉलिटिकल पार्टी जो रजिस्टर्ड है लेकिन अनरिकग्नाइज है, रिकग्नाइज रिकग्निशन के लिए एक कंडीशंस होती है, स्टेट पॉलिटिकल पार्टी या नेशनल पॉलिटिकल पार्टी। इसके अलावा ये बताया गया कि इनको मेंशन करना पड़ेगा कि अपनी लास्ट थ्री फाइनेंशियल ईयर की ऑडिटिंग डिटेल हो, पिछले दो इलेक्शन में इनका एक्सपेंडिचर क्या रहा था, और जो एक तरीके से ऑफिस बीरर है उनके सिग्नेचर इनको चाहिए, ताकि ये जो बेनिफिट्स होते हैं जो रजिस्टर्ड पॉलिटिकल पार्टी के कॉमन सिंबल के वो इनको मिल सके। आप लोगों के लिए एक सवाल है, जब हम बात कर रहे हैं नेशनल पॉलिटिकल पार्टीज़ के बारे में, तो नेशनल पॉलिटिकल पार्टी के लिए क्या कंडीशंस होती, किन कंडीशन के बेस पर किसी पार्टी को नेशनल पॉलिटिकल पार्टी का स्टेटस मिलता है, और इस समय आज 5 January 2024 तक भारत में कितनी पॉलिटिकल पार्टीज़ को नेशनल स्टेटस दिया गया है, नेशनल पॉलिटिकल पार्टी का स्टेटस दिया गया है, वो आप नीचे कमेंट करिए। इसके बाद यहाँ पर एक छोटी सी न्यूज़ है, आ, मैं सोच रहा था इसको पढ़ूं कि नहीं पढ़ूं, फिर थोड़ा सा इसके बारे में देखने को मिलेगा, बड़ा इंटरेस्टिंग है। भारत सरकार की मिनिस्ट्री है, मिनिस्ट्री ऑफ कोऑपरेशन, उन्होंने एक पोर्टल लॉन्च किया तूर दाल के लिए। एग्जैक्टली मुझे भी नहीं पता, और दाल में बहुत सारे लोगों को एक कन्फ्यूज़न ज़रूर होगा कि बहुत तरह की वैरायटीज़ होती है। तूर दाल प्रोक्योरमेंट पोर्टल लॉन्च किया गया, लेकिन बेसिक चीज़ें हमें पता होनी चाहिए। क्या एक तो आ, हम लोग है ना जितने भी पल्सीज है उसके कंजप्शन भी बहुत ज़्यादा करते हैं और उसका इम्पोर्ट भी बहुत ज़्यादा करते हैं। तो दो कोऑपरेटिव है, एक है national agriculture cooperative marketing federation of India limited और सेकंड है national cooperative consumer federation of India limited. ये प्रोकर प्रोक्योरमेंट करेंगे पल्सेस का मिनिमम सपोर्ट प्राइस के बेसिस पर। एक बार इसको क्रॉस चेक करना, कि क्या ये जो तूर दाल है ये मिनिमम सपोर्ट प्राइस जो एक तरीके से आफ्टर कंसल्टेशन विद कमीशन ये इकोनॉमिक अफेयर जो कमेटी है वो डिसीजन लेती है, क्या ये मिनिमम सपोर्ट प्राइस में तूर दाल भी इंक्लूड है या नहीं, इसको जस्ट एक क्रॉस चेक कर लेना। इसके अलावा ये बताया गया कि जो दूसरी जो दालें हैं जैसे उड़द है, मसूर है, इस कॉन्टेक्स्ट में, और बेनिफिट के बारे में बताया गया कि डीबीटी यानी डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र के थ्रू 68 लाख लोगों को मदद की गई। अब आने वाले टाइम में गवर्नमेंट का प्लान क्या है, अभी तक हम क्या करते हैं, दाल में चना और मूंग को छोड़ दें तो बाकी दाल हम लोग इंपोर्ट कर रहे हैं। चना और मूंग ये थोड़ा सा पता चलता है, उड़द तूर उसमें थोड़ा सा डिफरेंस होता है जो मुझे पर्सनली नहीं पता। इसके अलावा ये बताया गया जो मेन चीज़ है कि 2027 तक हमारा टारगेट है कि हम लोग जो दाल इंपोर्ट कर रहे हैं उसमें सेल्फ रिलायंट हो, यानी हम अपने लेवल पर प्रोडक्शन कर पाएँ, और 2028 तक ये इंश्योर करना कि भाई एक किलो दाल भी हमें नहीं मंगानी पड़े। इसके लिए फार्मर्स को प्रोस्पर करना पड़ेगा ताकि देश जो है सेल्फ रिलायंट हो, आत्मनिर्भर हो पल्सेस के प्रोडक्शन में। और ये इम्पोर्टेंट भी है न्यूट्रिशन कैंपेन के हिसाब से। आत्मनिर्भर जो है सेल्फ रिलायंट एक इंटरेस्टिंग कैंपेन है, और अगर ये कम्प्लीटली सक्सेसफुल होता है तो ये गेम चेंजर हो सकता है। हमारा इंपोर्ट बिल कम हो जाएगा, यानी जो चीज़ें मंगा रहे हैं उसका जो खर्चा हो रहा है ना, जो बिल पे करना वो कम हो जाएगा, और ये आ, भारत की इकोनॉमी के हिसाब से भी काफ़ी सॉलिड चीज़ें होंगी। इसके बाद अगर हम बात करें तो कुछ और न्यूज़ आती है, छोटी छोटी न्यूज़ अगर हम बात करते हैं, जैसे यहाँ पर अगर हम एक डेटा की रिक्वायरमेंट करी गई है कि हेल्थ मिनिस्ट्री ने सिंगल वुमेन जो एआरटी रूट लेती है उसका डेटा जो है वो आ, मांगा है अलग अलग राज्य सरकारों से, यूटी से। एआरटी क्या होता है? असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजी करके। इसका सीधा मतलब ये होता है, जैसे अगर मान लेते किसी भी वजह से बच्चा नहीं हो रहा या रिप्रोडक्शन में कहीं ना कोई प्रॉब्लम्स है, इश्यूज़ है, तो उनके लिए अल्टरनेट या उसको असिस्ट करने वाली टेक्नोलॉजी जैसे आईवीएफ है, है ना, इस तरह की बहुत सारी टेक्नोलॉजीज है। 2021 में एक एक्ट बना था जिसमें जिसके थ्रू ये डेटा मांगा जा रहा है। बेसिकली इसमें चाहे वो सिंगल वुमेन हो जिसमें डाइवोर्सी है या विडोज़ है या अनमेरिड वुमेन जिन्होंने इस टेक्नोलॉजी का सक्सेसफुली यूज़ किया है, तो इसमें फर्टिलिटी एक्सपर्ट ने वेलकम किया है कि सिंगल वुमेन और अनमेरिड वुमेन का कुछ कैटेगरी के अंदर रखा गया है। इसके अलावा अगर हम बात करें सरोगेसी के बारे में काफ़ी ज़्यादा डिस्कस हुआ। सरोगेसी इन द सेंस कि जब कमर्शियली Hindi में अगर हम बात करें किराए की कोख, यानी जब एक नेचर जो एक महिला किसी भी रीजन से अगर मेडिकली कोई इश्यूज़ है, वो आ, बच्चा प्रोड्यूस करने में सक्सेसफुल नहीं है, तो उस कॉन्टेक्स्ट में दूसरी वुमेन उनका बच्चा एक तरीके से प्रोड्यूस कर सकती है थ्रू द सरोगेसी। तो उसके लिए कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस होगी। इसके अलावा यहाँ पर डिटेल्ड रिपोर्ट मांगी गई इस पूरे सिनेरियो के लिए। और इस सेक्टर के अंदर कई बार ये देखने को मिला है कि ट्रांसपेरेंसी का होना सबसे ज़्यादा ज़रूरी, ताकि जो एक्सप्लोशंस है उस तरह की घटनाएं ना हो। और ए आर टी के बारे में पता होना चाहिए कि ये क्योंकि इनफर्टिलिटी का ट्रीटमेंट का एक टेक्निक है और इसमें अबनॉर्मलिटीज़ को प्रिवेंट करने के लिए यूज़ की जाती है, तो इंश्योर करें कि प्रॉपर ट्रांसपेरेंसी इस सेक्टर के अंदर हो। तो ए आर टी जिन्होंने भी ली है उनके डेटा को एक तरीके से हेल्थ मिनिस्ट्री ने मांगा है। इसके बाद आदित्य एल वन है इसरो का एक इम्पोर्टेंट मिशन, और Aditya L one basically Aditya word भी अगर आप पर्यायवाची हिंदी में पढ़े हो, सिनोनियम्स जिसको बोला जाता है, ये सूर्य का ही पर्यायवाची है। और आदित्य एल वन स्पेस क्राफ्ट जो है वो सैटरडे को लोन एक तरीके से जो इसकी एक्सपेक्टेड रीच है लेग्रेंजियंस पॉइंट पर, वहाँ पर ये पहुँच गया है और ये क्रूशियल मैन्यूवर है जो आ, हमारे लिए एक तरीके से होगा। आदित्य एल वन पहला इंडियन स्पेस बेस्ड ऑब्जर्वेटरी है जो स्टडी करेगा सन को, और 2 सितंबर 2023 को ये लॉन्च किया गया था। इसके अलावा इसरो की telemetry tracking and command network जो है I S track करके ये बेंगलोर ये कैरी आउट कर रही अर्थ बाउंड मैन्यूवर्स को। एल वन जो है वो बेसिकली 1.5 मिलियन किलोमीटर दूर है अर्थ से, और ये डिस्टेंस ऑफ एल वन की अगर हम बात करते हैं तो ये 1% of the earth sun distance के बराबर है। आ, इसके अलावा मेनली अगर आप इस मिशन के बारे में बात करेंगे कि इसका मकसद क्या है, इसका मकसद है ऑब्जर्व करना। और अगर हम बात करें ये ग्रेट एडवांटेज होगा कि वो सोलर एक्टिविटी को कंटिन्यूसली ऑब्जर्व करे। आदित्य एल वन के अंदर सेवन पेलोड है, फोटोस्फेयर्स है, क्रोमोस्फेयर है और आउटर मोस्ट लेयर्स को ये एनालिसिस करेगा through electromagnetic and particle detectors के थ्रू। आदित्य एल वन जो है ये पाँच साल का मिशन है। तो जितने भी स्पेस मिशन है, जितने भी प्लेनेट पे या जितने भी अगर हम आ, अगर हम सोलर सिस्टम में चीज़ें पढ़ते हैं उनको लेकर जितने भी स्पेस मिशन आते हैं इसरो के स्पेशली, वो बहुत ज़्यादा रिलेवेंट हो जाते हैं। कल हमने पढ़ा था कि आ, इसी तरह का मिशन जो है बहुत सारी एजेंसीज का, जिसमें नासा है, जाक्सा है, यूरोपियन स्पेस एजेंसी है, इवन रशियन स्पेस एजेंसीज के भी कुछ मिशन हो सकते हैं, उसके बारे में ज़रूर आपको ध्यान रखना है। अब आप लोगों के लिए सेकंड क्वेश्चन है, जब हम स्पेस मिशन के बारे में बात कर रहे हैं, ये तो है ही आदित्य एल वन, तो आपको है ना 2023 में कौन कौन से हमने भारत सरकार की जो एजेंसी है इसरो, इसने कौन कौन से इम्पोर्टेंट, देखो लॉन्च बहुत सारे करे होंगे, इम्पोर्टेंट मिशन लॉन्च करे हैं जो कि हाईली न्यूज़ में रहे हैं, हाईली सिग्निफिकेंट रखते हैं 2023 के मिशन के बारे में एक बार ज़रूर आप कमेंट करना, और वो किससे रिलेटेड थे, यानी उनका सब्जेक्ट ऑफ इंटरेस्ट क्या था वो भी आप ज़रूर नीचे कमेंट करें। इसके बाद एडिटोरियल पार्ट में तीन एडिटोरियल हम देखेंगे। पहला सिल्डिंग सिल्डिंग सेबी करके टाइटल दिया गया है। सेबी के बारे में आ, कई सारी डिबेट रही और से, सेबी और हिंडनबर्ग की रिपोर्ट के बाद सुप्रीम कोर्ट की क्या जजमेंट है उसको एनालिसिस किया गया अडानी केस में, तो इसके बारे में पढ़ेंगे। सेकंड आर्टिकल है ईरान के अंदर टेरर, इसके बारे में बात करेंगे। और नेक्स्ट पेज पे क्लास आर्टिकल है कि हायर एजुकेशन में क्या स्किल रिक्वायरमेंट है और हायर एजुकेशन के साथ क्या अनएम्प्लॉयमेंट का रेट बढ़ रहा है, वुमेंस की क्या कंडीशंस है, उन सब के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे सेबी को सील्ड करने के बारे में। सुप्रीम कोर्ट ने जो डिसीजन लिया है, बेसिकली न्यूज़ में क्यों रहता है ये, क्यों इशू है इम्पोर्टेंट। देखो, अडानी ग्रुप के ऊपर एक एलिगेशन लगा और सेबी के ऊपर भी एलिगेशन लगा। अडानी ग्रुप पे एलिगेशन क्या लगा कि इन्होंने अपने शेयर का माल फंक्शंस किया है और उसके प्राइसेस जानबूझकर कम किए हैं अननेसेसरी बेनिफिट लेने को लेकर। इसके बाद ये पूरा मामला गया, इस तरह की रिपोर्ट आई, हिंडनबर्ग एक यूएस की रिपोर्ट थी, और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट में मामला, सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने आ, बहुत सारी पिटिशन फाइल करेगी थी इस केस में। एक United State based short seller allegation था कि भाई जानबूझकर अडानी ग्रुप ने स्टॉक प्राइस प्राइस के अंदर मैनिपुलेशन किया है, इस तरह का उनके ऊपर एलिगेशन था। लेकिन अब ये पूरा मामला वापस जाएगा सेबी के पास। कोर्ट ने ऑप्ट किया है कि भाई इस तरह की पिटिशन जो है ये जो प्रोटेक्ट करती है लार्जर पब्लिक इंटरेस्ट को, ये कहीं ना कहीं एक अपने विजडम पर ये रेगुलेटरी बॉडी डिसाइड करेगी। 46 पेज का ऑर्डर है जिसको लीड किया गया हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के द्वारा, और उन्होंने ऑब्जर्व किया कि सेबी ने प्राइमिया फेशिया अगर हम बात करते हैं पहली नज़र में एक कॉम्प्रिहेंसिव इन्वेस्टिगेशन किया है और एक कॉन्फिडेंस को इंस्पायर करता है। इसके बाद अगर हम बात करते हैं तो इन्होंने कहा कि जो इन्वेस्टिगेशंस है उसमें कोई इस तरह की डेलिबरेट इनएक्शन या इनएडिक्वेसी नज़र नहीं आती। इसके बाद इन्होंने दो इंपॉर्टेंट बातें बोली सुप्रीम कोर्ट की, अगर आप इस एनालिसिस को देखेंगे कि जो कोर्ट अपॉइंटेड एक्सपर्ट कमेटी है 2023 में, आ, उन्होंने कहा कि ये मैटर सेबी और कोर्ट के बीच में है और डिटर्मिनेशन किया जाएगा कि पॉसिबल वायलेशन जो होता है मिनिमम पब्लिक शेयर होल्डर में और आ, जो भी रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शंस है उस तरह का उसको इंक्वायर करने के लिए ये बेसिकली कमेटी बनी थी। इस बेंच ने इंस्टेड किया कि जो कोर्ट डायरेक्शन देती सेबी को कि वो अमेंडमेंट्स जो होते हैं foreign portfolio investment regulation and listing obligation और डिस्क्लोजर रिक्वायरमेंट के अंदर, ये अमेंडमेंट जो है वो पिटिशनर की लिए इम्पोर्टेंट था, वो कहीं ना कहीं रेगुलेटरी फेलियर के मामले में दर्ज किए जाते हैं। जब आप इन्वेस्टर के रेगुलेशन के बारे में बात करते हैं, फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर यानी वो इन्वेस्टर जो किसी, जैसे अमेरिका का कोई इन्वेस्टर है, भारत की किसी इंस्टीट्यूट के अंदर इन्वेस्टमेंट कर देता है, किसी फर्म के अंदर इन्वेस्टमेंट कर देता है, या उसके लिए लिस्टिंग ओब्लिगेशन डिस्क्लोजर रिक्वायरमेंट्स होते हैं, वो अमेंडमेंट क्या उसमें रेगुलेटरी फेलियर रहा, ये एक बड़ा सवाल था। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि कोई इस तरह की इलीगलिटी जो है वो इसके अंदर नहीं पाई गई है, या आर्बिट्री, कैप्रिशियस या कोई ऐसा क्राइम नहीं हुआ है या कोई वायलेशन नहीं हुआ कॉन्स्टिट्यूशन का इस पूरे मामले में भी। तो रूलिंग जो है वो इन्वेस्टिगेटर जो है उनको, जिन्होंने ये रिपोर्ट पब्लिश करी उस मामले में बहुत ज़्यादा इन एलिगेशंस को इंडिकेट नहीं करती हिंडनबर्ग रिसर्च की रिपोर्ट। और अगर आप एलिब्रेशंस की अगर हम बात करेंगे तो सेबी ने इसके बारे में बताया कि सेबी ने 24 में से 22 इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट करी है और जो दो पेंडिंग है वो भी क्योंकि इनपुट अवेट कर रहे हैं फॉरेन रेगुलेटर्स का, इसलिए वो पेंडिंग है। कोर्ट का जो एक तरीके से ऑब्जर्वेशन है स्पेशलाइज रेगुलेटर के बारे में वो अंडरस्टैंडेबल है और डिसीजन अभी भी एक क्रूशियल क्वेश्चन को छोड़ता है कि क्या इन्वेस्टिगेशन गेटिंग एजेंसी पर जो सॉरी सेबी के ऊपर जो इन्वेस्टिगेटिंग एलिगेशंस हैं कॉरपोरेट माल फंक्शंस के, माल इश्यूज़ के, क्या वो सही है, क्या वो प्रॉपर इंक्वायर करने में एक तरीके से वो डिसीजन लिया गया। तो कोर्ट जो है वो डेफिनेटली एक इम्पोर्टेंट ऑब्जर्वर रखता है, लेकिन बहुत सारे सवाल अभी भी बाकी हैं जिसके आंसर जो आने वाले टाइम में दिए जाने चाहिए। यहाँ पर इन्होंने एक लाइन लिखी है लास्ट में कि after all justice must not only be done, न्याय केवल करना ही नहीं है बल्कि उसको न्याय होते हुए भी हमें देखना है कि न्याय एग्जैक्टली कहाँ पर हुआ है। ठीक है, इसके बाद टेरर इन ईरान करके टाइटल है जो एडिटोरियल का, ये ईरान के अंदर जो टेरर अटैक हुआ है उसको एनालिसिस किया गया इन्होंने, बड़ा क्लास आर्टिकल ये भी। तो अभी हमने पढ़ा कि ईरान की साउथ ईस्टर्न ईरानियन सिटी है केरवान करके, वहाँ पर एक ट्विन ब्लास्ट होता है जिसमें कासिम सुलेमानी जो एक फोर्स है, कुद्स फोर्स कमांडर है, जो इन्होंने जिनका यूनाइटेड स्टेट ने 2020 में बगदाद के अंदर असाइनेशन कर दिया था। बगदाद में क्या करने गए थे वो पढ़ेंगे हम लोग। यहाँ पर ये बताता है कि इस घटना ने, क्योंकि इसी की डेथ एनिवर्सरी पर लोग इकट्ठा थे, है ना, आ, और ये इंडिकेट करता है कि इस तरह के टेरर अटैक की वजह से सिक्योरिटी के मामले में ईरान में कितनी वल्नरेबिलिटी है। यानी इन्होंने कहा कि वेस्ट एशिया की जो वल्नरेबिलिटी है वो हम लगातार स्प्रेड कर रही है। लगभग 84 लोग यहाँ पर मारे गए। इस्लामिक रिपब्लिक की हिस्ट्री में इस तरह के टेरर अटैक में वर्स्ट टेरर अटैक है। सुलेमानी है कौन? ये ब्रेन है behind Islamic Revolutionary Guard Corps जो ओवरसीज़ को देखती है और आ, ये एक अच्छा खासा स्टेटस ईरान के अंदर रखते हैं। इनको एज ए हीरो डिज़ाइन किया जाता है वहाँ पर और वहाँ की सरकार हो, वहाँ के रिलीजियस हेड हो, उनके लिए बहुत ही एक तरीके से राइट हैंड कह सकते हैं या उनका एक फेमस फेस है ये। ईरान के लीडर जो है इस अटैक को टेरर अटैक कहते हैं और हालांकि वो ऐसा नहीं कि वो कोई ब्लेम नहीं कर रहे हैं, वो कंटिन्यू यूएस और जायनिस्ट एंटिटी यानी इसराइल पर एलिगेशन इसके लगाते हैं। इस्लामिक स्टेट ने इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी ली। इस्लामिक स्टेट ने क्यों रिस्पॉन्सिबिलिटी ली? इस्लाम जो ias है और सुलेमान उन एक दूसरे को अपना एनिमी मानते थे। जैसे सुलेमानी ने शिया मिलिशिया को इकट्ठा किया था सीरिया और इराक में ias के अगेंस्ट फाइट करने में, और 2018-19 में इन्होंने बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था इनको बाहर निकालने में। इसके अलावा एक बड़ा डिस्ट्रक्शन जो है देखने को मिला था इस्लामिक स्टेट का। बाद में ये कुछ एरिया में अभी भी इराक, सीरिया और अफगानिस्तान में सर्वाइव कर रहे हैं। इस अटैक के बाद आ, वेस्ट एशिया के अंदर जो टेंशन पहले से थी वो और आपको बढ़ती हुई नज़र आएगी। अगर आप सीनियर हमास लीडर की अगर हम डेथ के बारे में बात करेंगे, लेबनान के अंदर ड्रोन अटैक से हुई। इसके अलावा हिजबुल्लाह इजरायली ट्रूप से लिमिटेडली एंगेज है। हिजबुल्लाह हो गया, हमास हो गया, हाउती हो गया, ये बैक किए जाते हैं ईरान के द्वारा। हिजबुल्लाह लेबनान के अंदर काफ़ी एक्टिव है और इसराइल और गाज़ा वार हमास वॉर में लगभग बाईस हज़ार लोगों की डेथ ऑलरेडी हो चुकी है और अभी भी ऐसा नहीं कि कोई आ, इसका सॉल्यूशन निकलेगा। तो रीजनल एस्केलेशन जो है वो कंटिन्यू है। रेड सी के अंदर हम देख रहे हैं कि Iran back Houthi rebel commercial ships पर अटैक कर रहे हैं। तो ये ईरान इसराइल के बीच में नहीं, अब ये वेस्टर्न एशिया का बड़ा पार्ट कवर कर रहा है जो कहीं ना कहीं डिस्टर्ब है और आपस में ये एरिया उलझ रहा है। इसके अलावा इसराइल हमास वार जो है वो कोई इसराइल और हमास का वॉर नहीं रह गया, ये रीजन जो है रिंग ऑफ फायर पे बैठा है और ये इम्पेक्ट कर रहा है पूरे रीजन को, यानी ये चाओ स्प्रेड कर सकता है अलग अलग एरिया के अंदर। आ, कई सारी कंट्री प्रेशर के अंदर भी है और ये अटैक इंडिकेट करता है ईरान के लिए भी वार्निंग है और उनके राइवल्स के लिए भी कि इनस्टेबिलिटी आने वाले टाइम में बढ़ सकती है। और जब इनस्टेबिलिटी बढ़ती तो क्या होता है, इनस्टेबिलिटी बढ़ती है तो जो टेररिस्ट है उनके लिए ये एक तरीके से अच्छा प्लेस होता है। जिन जिन कंट्री में इंस्टेबिलिटी होती है ना, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी खासकर, वहाँ पर टेरर आउटफिट के लिए इम्पोर्टेंट इनविटेशन दिया जाता है कि आइए आप यहाँ पर रूल करिए। तो डी एस्केलेशन करना पड़ेगा इस रीजनल क्राइसिस को। ईरान एक साइड है जो कहीं ना कहीं इंडिकेट करता है। दूसरी तरफ इसराइल है, यूएस है, प्रोवोकेशन अलग-अलग लेवल पर हो रहा है। हमें रिस्ट्रेंट करना पड़ेगा और फोकस करना पड़ेगा आ, कि इंटरनल सिक्योरिटी, ईरान डेफिनेटली एक बड़ी इंपॉर्टेंट पावर है इस रीजन में, बट इंटरनल सिक्योरिटी को भी मेंटेन करना है। बड़ी पावर हो और अपनी कंट्री में टेरर अटैक को सेफ नहीं कर पाएँ तो फिर उस पर कई सारे सवाल भी रेज होते हैं। थर्ड एंड इंटरेस्टिंग आर्टिकल है कि क्या higher education out of touch हो गया है, स्किल रिक्वायरमेंट जो जॉब मार्केट के अंदर जो जॉब रिक्वायरमेंट है, या हम लोग केवल ग्रेजुएट हो रहे हैं, तो उसको लेकर यहाँ पर एक बेहतरीन एनालिसिस कह सकते हैं कि प्राइवेट एजेंसीज की कुछ रिपोर्ट आती है जो स्टेट करते हैं कि इंडियन ग्रेजुएट जो है वो दो हज़ार इक्कीस में एम्प्लॉयज़ के बारे में हाफ ऑफ इंडियन ग्रेजुएट जो एम्प्लॉय थे। According to periodic labour force survey unemployment rate जो है ग्रेजुएट्स के अंदर ज़्यादा है। अगर आप डेवलपिंग कंट्रीज़ के बारे में बात करेंगे, स्टूडेंट जो एनरोल किए गए इस दौरान वो आपको ज़्यादा देखने को मिलेंगे कोविड टाइम पे, और अब वो ग्रेजुएट भी हो चुके हैं, तो उनके लिए एम्प्लॉयबिलिटी की अपॉर्चुनिटी कैसे क्रिएट करेंगे वो एक इंटरेस्टिंग सवाल है। और हायर एजुकेशन इंडिया के आउट ऑफ टच हो गई है उसके बारे में डिस्कस कर रहे हैं, और क्या मार्केट में आ, की जो जॉब मार्केट की रिक्वायरमेंट है उस अकॉर्डिंग जो है हमारे ग्रेजुएट को स्किल नहीं है, ये डिटेल से हम लोग पढ़ेंगे। लेकिन एक सवाल आप लोगों से है ईरान वाले ही कॉन्टेक्स्ट में, आ, ईरान के पास एक इम्पोर्टेंट है कैस्पियन सी करके, तो आपको आ, कमेंट करना है कैस्पियन सी किन किन कंट्री से अपनी बाउंड्री जो है वो शेयर करती है। यहाँ पर अगर हम बात करते हैं कि क्या ऑनलाइन लर्निंग ने इम्पैक्ट किया एम्प्लॉयबिलिटी को, तो इसके बारे में डिस्कशन किया गया कि इसमें डाउट नहीं है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है कि एम्प्लॉय एम्प्लॉयबिलिटी जो है वो इससे पहले भी एक इम्पॉर्टेंट चीज़ें थी, लेकिन ऑनलाइन लर्निंग का जो क्रेज है वो इसने और ज़्यादा बूस्टअप किया। ये इंडिकेट करता है कि हमारा जो हायर एजुकेशन है जिसमें टॉप 20-30% इनकम डिस्ट्रीब्यूशन होता है वो रिलेटिवली वेल ऑफ है, लेकिन वास्ट मेजोरिटी ऑफ हमारे यूथ जो है वो हायर एजुकेशन के अंदर एंटर कर रहे हैं। हायर एजुकेशन एनरोलमेंट में 27% 18 से 23 साल में यही बच्चे ग्रेजुएट होते हैं। इसके अलावा दो हज़ार बाईस, दो हज़ार बारह में अनएम्प्लॉयमेंट रेट ग्रेजुएट में बीस परसेंट थी, दो हज़ार इक्कीस में चौंतीस परसेंट है, दो हज़ार बारह में पीजी में अठारह परसेंट थी, अब ये थर्टी सेवन परसेंट है। तो आप ऑनलाइन इसको बूम कहेंगे या एक हमारे एजुकेशन सिस्टम में प्रॉब्लम कहेंगे, ये इंडिकेट है। और हमारे एजुकेशन सिस्टम में एक स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम है, इसको हमें एक्सेप्ट करना पड़ेगा। मेजर रीज़न क्या है, जैसे 2006 और 2018 के बीच में आ, एक बड़ी संख्या में मासिफिकेशन हुआ। मासिफिकेशन यानी सब लोग ग्रेजुएट कर रहे हैं। आ, क्यों कर रहे हैं? क्योंकि भाई प्राइवेट कॉलेजेस का नंबर बढ़ गया है, क्वालिटी कम हो गई है, state government central government UGC के बस की बात कुछ है नहीं, तो उस तरह की चीज़ें, यानी कैपेसिटी नहीं है प्रॉपरली रेगुलेट करने की।
आ, ये यूनिवर्सिटी एग्ज़ाम दो पास और डिग्री लो, उस तरह की इंस्टीट्यूट बन गए हैं। ऑनलाइन एजुकेशन एक एडिशनल प्रॉब्लम है, इसके बारे में इन्होंने बात की है। इसके बाद दूसरे व्यक्ति आते हैं फरकान कमर, इन्होंने कहा कि एजुकेटेड पीपल जो है वो उनको जॉब मिल, उनको जॉब नहीं मिल रही है और अनएम्प्लॉयमेंट का नंबर जो है डेफिनेटली बढ़ा है। ग्रेजुएट्स अगर हम बात करते हैं वो जॉब नहीं मिल रही उनको भी, और इकोनॉमी क्या जॉब क्रिएट ही नहीं कर रही है, ये भी एक बड़ा सवाल है। इसके अलावा कंट्री के अंदर बेटर अपॉर्चुनिटी के लिए लोग क्या कर रहे हैं, फ़ॉरेन जा रहे हैं। आपने देखा होगा अभी हमने इमिग्रेशन का एक इशू देखा, फ्रांस के अंदर एक प्लेन को जो है वो रुकवाया गया था, ह्यूमन ट्रैफिकिंग का एक एलिगेशन था। एक मूवी आई थी डंकी करके, डोंकी का एक सिमिलरिटीज़ है जिसको इलीगली इमिग्रेट जो जाते हैं यूएस के अंदर। इसके अलावा ऑनलाइन लर्निंग ने डेफिनेटली एक लर्निंग लॉसेज किए हैं और जो स्टूडेंट अब मिल रहे हैं उन जिन्होंने ऑनलाइन कोर्सेज लिए थे वो इस चीज़ को समझते हैं कि भाई ज़्यादा टाइम तक आप स्क्रीन पर अगर स्पेंड करते हैं तो उसकी कोई बेनिफिट नहीं है। लर्निंग डेफिशिएंसीज देखने को मिल रही है, एक बच्चे की जो लर्निंग एबिलिटीज़ उसको अफेक्ट हो रही है और ये इंश्योर करना कि हम लोग नॉलेज को एक्वायर करेंगे, एक एम्प्लॉयेबल अपॉर्चुनिटी क्रिएट होगी। एडटेक कंपनियां भी अपने आप को डाउन साइज कर रहे हैं, उनको पता चला है कि भाई अब जो बच्चे ऑनलाइन एजुकेशन में बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड थे वो उस तरह का इंटरेस्ट अब उसके अंदर नहीं ले रहे हैं। इसके बाद ये बताते हैं कि क्या इकोनॉमी जॉब क्रिएट नहीं कर रही है, क्या एग्रीकल्चर सेक्टर जो बड़ा एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइडिंग सेक्टर है वो एक बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर की क्या डिमांड है, स्किल की क्या रोल होने वाला हायर एजुकेशन में, और प्राइमरी सेक्टर में जो एग्रीकल्चर और उससे एफिलिएटेड एक्टिविटीज़ होती है उसमें क्या चेंजेस करने की रिक्वायरमेंट है। एग्रीकल्चर डेफिनेटली एक बड़ा सेक्टर है, लेकिन इसके अंदर हाई टेक्नोलॉजीज नहीं है और जो यूथ ग्रेजुएट होते हैं वो जनरली नहीं चाहेंगे कि हम लोग एग्रीकल्चर प्रोफेशन के अंदर जाएं। अब ये ट्रेंड है बेसिकली। और एग्रीकल्चर प्रोफेशन में क्योंकि हमारी एग्रीकल्चर कोई हाईटेक एग्रीकल्चर तो है नहीं, बेसिकली आपको हाथ से काम करना पड़ता है और आज कल जो यूथ है वो मोबाइल से ही नहीं निकल पाते, तो खेत में जाकर काम करना इट्स नॉट ईजी। इसके अलावा अगर हम बात करें सर्विस सेक्टर की तो जॉब जो है वो क्रिएट की गई है, लेकिन आ, इसके अंदर हाई लेवल ऑफ नॉलेज की रिक्वायरमेंट है। मोस्ट जॉब जो है वो जैसे डिलीवरी बॉयज़ की जनरली ग्रेजुएट लोग करना नहीं चाहते, मजबूरी में वो उस जॉब को एक्सेप्ट करते हैं। हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन जो है वो इसेंशली नॉलेज इंस्टीट्यूशन है और जब ये न्यू नॉलेज को क्रिएट करते हैं तो इस तरह का चाहे टेक्नोलॉजी के अंदर डेवलपमेंट हो, बिजनेस के अंदर पॉसिबिलिटी हो, इनोवेशन, एंटरप्रेन्योरशिप या फिर स्टार्टअप, उस तरह की पॉसिबिलिटी जो उनको मिल सकती है आफ्टर हायर एजुकेशन। दूसरे व्यक्ति बोल रहे हैं कि एक और बड़ी प्रॉब्लम है, वो स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम की जो बात की गई है हायर एजुकेशन सेक्टर में, वो है रिसर्च एंड डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर बहुत ही कम है। जीडीपी का 0.7% हम लोग खर्च कर रहे हैं, कोरिया में ये 4% है।
आप नॉलेज को क्रिएट कैसे करेंगे जब आप इन्वेस्टमेंट ही नहीं करेंगे। रिसर्च में दुनिया में जहाँ सत्तर परसेंट प्राइवेट कंपनी रिसर्च कॉरपोरेट जो है खर्च करती है, भारत में ये केवल तीस परसेंट है। हम आ, हमारा सरकारी इन्वेस्टमेंट ज़्यादा होता है as compare to private sector. Third अगर हम बात करें, इन्होंने कहा कि जो रिसर्च होना चाहिए यूनिवर्सिटीज़ के अंदर बहुत ही कम प्रोफेशन पर होता है और मोस्ट ऑफ द जो रिसर्च होता है वो गवर्नमेंट सोर्सेज जो के थ्रू होता है, या तो वो सी एस आई आर को चला जाता है या फिर दूसरी एजेंसीज को चला जाता है। यानी एग्जैक्ट रिसर्च जो है वो नहीं हो रहा है पूरे सिनेरियो के अंदर। और इसके अलावा यहाँ पर इन्होंने बताया कि जैसे कुछ आई टी आईज़ का रोल के बारे में इंडिकेट करता है कि आई टी आई का रोल बहुत इम्पोर्टेंट है। आई टी आई का नंबर बढ़ रहा है, लेकिन आई टी आई का नंबर जो फिनोमेन रेट पर बढ़ रहा है उस हिसाब से क्वालिटी को लेकर एक तरीके से दिक्कत आती है। मासिफिकेशन क्वालिटी प्रोड्यूस नहीं कर रहा है। Industrial research, Indian Council of Medical Research, ये एक प्रॉब्लमेटिक भी है कि अगर आप सब कुछ पब्लिक रिसर्च इंस्टीट्यूट पर एक तरीके से फोर्स कर देंगे कि आपको ही करना है, तो प्राइवेट सेक्टर का क्या रोल होगा और इससे ऑर्डिनरी लोगों को क्या हेल्प मिलेगी, ये एक अपने आप में रिसर्च यानी ओवर स्ट्रेस हो रहा है। और फाइनली हमारी कंट्री के अंदर प्रॉपर एक इंडस्ट्रियल पॉलिसी नहीं है जो मैन्युफैक्चरिंग स्ट्रेटजी पर डील करे डायरेक्टली, और यंग एजुकेटेड रिसर्चर को जो ऑब्जर्व करते हैं हाई वैल्यू सर्विसेज को, इस तरह के इंडिकेट नहीं है। आठ सौ मल्टीनेशनल कंपनी अगर हम आ, हमारे यहाँ पर कर काम कर रही है, बट रिसर्च जो है वो अब्रोड से आता है। इसके अलावा सम रिपोर्ट ये सजेस्ट करती है कि वुमेन ग्रेजुएट का नंबर भी बढ़ा है, पार्टिसिपेशन वुमेन जो है बहुत ही कम है, ग्रेजुएशन तो हो रही है लेकिन काम उनको नहीं मिल रहा है। इसके अलावा क्या स्किल एनहेंसमेंट हो सकता है और क्या महिलाओं के लिए भारत में कोई अपॉर्चुनिटी है या नहीं है, इस तरह की क्वेश्चन है। इंडिया के अंदर फीमेल लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन दुनिया में सबसे कम है, यमन और सऊदी अरेबिया से पीछे हम लोग। इसके अलावा ये इंडिकेट करना कि लड़कियां एक अच्छी एजुकेशन तो उनको मिल रही है और इसको इसमें कोई डाउट नहीं है। और इसमें अगर हम बात करें खासकर आपने देखा होगा पोस्ट ग्रेजुएट इंस्टीट्यूशन के अंदर लड़कियों का नंबर ज़्यादा होता है as compare to boys. Women educated हो रही है और वो ये भी कह रही है कि भाई हम जल्दी शादी नहीं करेंगे, लेकिन दिक्कत आती है कि भाई जॉब नहीं मिल रही है, ये एक बड़ी प्रॉब्लम है। 2020 में नेशनल एजुकेशन पॉलिसी बनी थी, स्की उसमें स्किल ट्रेडिशनल सिलेबस को इंटीग्रेशन करने के बारे में बात हुई थी, क्या कोई इम्पोर्टेंट इम्पैक्ट पड़ा है, तो ये बताया गया कि सेलेक्टिव इम्प्लीमेंटेशन हुआ है प्रॉब्लम पॉलिसी का, और ये एक बड़ी प्रॉब्लम है। जो भी अगर हम बात करते हैं पॉलिसीज़ के मामले में, जो पॉलिसी हमें डिफरेंट थिंग प्रोवाइड करती है, एज ए रिजल्ट हम लोग ये देख रहे हैं कि जो एजुकेशन सिस्टम में चेंज होना चाहिए ग्राउंड पर, उस तरह का चेंज जो है वो नहीं हो रहा है। और हमारे यहाँ पर अगर हम एजुकेशन की बात कर रहे हैं तो इसके जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी है उसमें उस तरह का चीज़ें नहीं हुई, कई सारी कंट्रोवर्सी और कन्फ्यूज़न अभी भी बने हुए हैं। इन्होंने एक एग्जांपल दिया कि भाई एडमिट करेंगे कॉमन बेसिस पर स्टूडेंट में, जैसे एन एन टी ए का बहुत बड़ा रोल होने वाला है इस प्रोसेस के अंदर, तो उस कॉन्टेक्स्ट में स्टूडेंट को सिलेक्ट करने का उनके स्कोर के बेसिस पर या कोई दूसरा प्रोसेस होगा। इसके अलावा पॉलिसी को अंडरस्टैंड करने के लिए क्या डिसीजन हम लेंगे इस तरह की चीज़ों को लेकर, जब हमें रिसर्च इंस्टीट्यूशन जो है उनके बारे में बहुत ज़्यादा डिस्कस नहीं कर रहे हैं, रिसर्च बहुत इंपॉर्टेंट है। हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन की ऑटोनॉमी के बारे में हम बात कर रहे हैं, इसके अलावा सेंट्रल यूनिवर्सिटी के एंट्रेंस टेस्ट के बारे में बात कर रहे हैं, लेकिन वन नेशन वन एग्जामिनेशन जैसी जो है वो बात बेसिकली नहीं हो पा रही है और क्या ये इम्प्लीमेंट होगा। इसके अलावा क्वेश्चन आता है कि भाई क्या महिलाएं जॉब ओरिएंटेड सेक्टर के अंदर जा रही, जैसे इंजीनियरिंग कॉलेजेस के अंदर वुमेंस का नंबर कम होता है। दूसरा यहाँ पर ये बताया गया कि सोशल ग्रोथ की इक्विटी की अगर हम बात करते हैं, शेड्यूल का, शेड्यूल ट्राइब, मुस्लिम पार्टिसिपेशन जो हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन में बहुत ही कम आपको नज़र आएगा। तो क्या स्पेसिफिक इक्विटी एक्शन लिए जाने चाहिए जो इंडिकेट करे कि देश की अलग अलग सोसाइटी जो है वो इंक्लूसिवनेस और इक्विटी पर काम करे, यानी सब लोगों की भागीदारी और पार्टिसिपेशन होना चाहिए। इसके बाद इन्होंने इंडिकेट किया आई टी आईज़ का क्या रोल है, पॉलिटेक्निक कॉलेजेस का क्या रोल है। आई टी आई जो है उनका नंबर डेफिनेटली बढ़ा है और इसको मासिफिकेशन ही बोला जाता है कि भाई दुनिया भर के क्राउड इकट्ठी कर दो, लेकिन क्वालिटी का फिर इश्यू आ जाता है। नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में एनरोलमेंट नंबर डेफिनेटली बढ़ा है, आ, लेकिन हमें ये इंश्योर करना पड़ेगा कि टेंथ और ट्वेल्थ के बाद बच्चों को एटलीस्ट बेसिक स्किल ज़रूर आनी चाहिए, चाहे वो इंडस्ट्री और एम्प्लॉय एम्प्लॉयर के हिसाब से, और उनकी क्वालिटी के अंदर इम्प्रूव करना पड़ेगा। ये कैसे किया जा सकता है? आई टी आईज़ का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होगा, पॉलिटेक्निक कॉलेजेस का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होगा, जो स्किल एक तरीके से इन्फ्यूज़ करेंगे हमारे यूथ के अंदर। तो इसके बारे में डिस्कस किया गया। इसके बाद बहुत छोटी-छोटी न्यूज़ होगी आपको नेक्स्ट कुछ पेजेस पर, और वो हमें कवर करनी है। जैसे अगर आप वर्ल्ड अफेयर में देखें तो एक छोटी सी न्यूज़ है, और ये न्यूज़ क्या है कि म्यांमार के ने इंडिपेंडेंस डे पर लगभग दस हज़ार प्रिजनर को रिलीज़ किया है। ज्योग्राफिकली थोड़ा देखेंगे म्यांमार में, म्यांमार में इस टाइम पे मिलिट्री रूल है, और मिलिट्री रूल जिसको जनता यहाँ पर बोला जाता है, भारत के चार स्टेट बाउंड्री शेयर करेंगे, मिजोरम, मणिपुर, नागालैंड और सबसे ज़्यादा आता है अरुणाचल प्रदेश। इसके अलावा बांग्लादेश के साथ, चाइना के साथ, लाओस, थाईलैंड और अगर हम बात करें, आई थिंक ये थाईलैंड का ही पार्ट है, इनके साथ ये बाउंड्री शेयर करेगा। इसके लेफ्ट साइड में अंडमान सी है, बे ऑफ बंगाल है, गल्फ ऑफ थाईलैंड का पार्ट शायद इनको बाउंड्री शेयर नहीं करता, नहीं करता, ये वाला नहीं होगा। अंडमान सी है, बे ऑफ बंगाल, ये आपको देखने को मिलेगा। आ, अभी कई बार आपने देखा होगा कि एक इशू आता है इस पूरी नॉर्थ ईस्टर्न बेल्ट जो म्यांमार की है, यहाँ पर ये मिलिट्री के अगेंस्ट लोग फाइट करते हैं। कनमिंग वाला जो एरिया है ये जहाँ पर ये चाइना का बड़ा इंटरेस्ट रहता है, उसमें कहीं ना कहीं दिक्कत आती है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो इसमें कोई स्पेसिफिक न्यूज़ आज नहीं है वर्ल्ड अफेयर में। इकोनॉमी की जहाँ तक बात है उसमें दो छोटी-छोटी न्यूज़ है। पहला तो आ, भारत सरकार ने ना स्क्रू और इलेक्ट्रिकल इंपोर्ट पर एक रिस्ट्रिक्शन लगा दिया है और इस रिस्ट्रिक्शन में एक वर्ड यूज़ किया गया। मैं डायरेक्ट उस वर्ड पर बात करूंगा कि एग्जैक्टली ये वर्ड क्या है। सेंट्रल गवर्नमेंट ने स्क्रैप किया है कि एक फ्री इंपोर्ट नहीं होगा ऐसे स्क्रूज की जिसकी वैल्यू सी I F value जो है वो वन ट्वेंटी नाइन पर किलोग्राम से ज़्यादा है। ये सी I F क्या होता है ये हमें पढ़ना है। सी I F value का मतलब होता है जो रेफ़र करता है कि भाई लैंडेड कॉस्ट क्या होगी, यानी इसमें इंपोर्टेड गुड्स की जिसमें इंश्योरेंस भी आता है, फ्राइट चार्जेस भी आते हैं, उसकी ओवरऑल कॉस्ट भारत में क्या होने वाली है उसके बारे में मेंशन करता है। इसके बाद आ, एक और छोटी सी न्यूज़ आपको देखने को मिलेगी इसमें। आ, अगर हम बात करें भारत में टॉय इंडस्ट्री के बारे में बात की गई है। टॉय इंडस्ट्री क्यों इंपॉर्टेंट है? जनरली जब हम टॉय इंडस्ट्री के बारे में पढ़ते हैं तो लोग बोलते हैं कि इकोनॉमी पे क्या रोल प्ले करती है। तो इन्होंने बताया कि आठ सालों में 239% हमारा टॉय इंडस्ट्री के अंदर इंपोर्ट सॉरी एक्सपोर्ट बढ़ा है और 326 मिलियन हमने ये जनरेट किया है एक्सपोर्ट के थ्रू। 2014-15 में अगर हम बात करें 96 मिलियन डॉलर डॉलर का हम एक तरीके से एक्सपोर्ट करते थे, अब 326 मिलियन का ट्रेड कर रहे हैं। इसके अलावा इंपोर्ट हमारा कम हुआ, यानी अगर आप टॉय इंडस्ट्री को इकोनॉमी में कन्वर्ट कर कन्वर्जन अगर हम कर सकते हैं तो डेफिनेटली गेम चेंजर होगा। कैसे किया गया? एक तो बहुत सारे मेजर लिए गए, जैसे इंपोर्ट टैरिफ लगा दिया गया कि भाई हमें क्वालिटी और आ, जो भी क्वालिटी कंट्रोल उसको बढ़ाना है। इसके अलावा भारत के अंदर मेड इन इंडिया टॉयज़ को काफ़ी प्रमोट किया गया, 12% एनुअल ग्रोथ का एक एस्टिमेशन है। इसके अलावा इसमें एक गेम चेंजर था जब भारत के प्राइम मिनिस्टर ने इंडस्ट्री के बारे में बात किया, इंटर मिनिस्ट्रियल कमेटी बनी और टैरिफ बढ़ाया गया इंपोर्ट पर कि सब स्टैंडर्ड प्रोडक्ट जो डंप करता है, जैसे चाइना क्या करता है, मोस्टली टॉय चाइनीज़ होते थे, वो डंपिंग करता था भारत के अंदर। डंपिंग क्या है कि अगर आप कम वैल्यू का प्रोडक्ट इंडिया में लाते हैं, भारत में लोग थोड़ा एक्साइटेड हो जाते हैं कि भाई ये चीज़ें कम कीमत की मिल रही तो इसको पहले ख़रीदेंगे, तो फिर क्वालिटी को लेकर कॉम्प्रोमाइज़ होता था। क्वालिटी और क्वांटिटी इन सब को कहीं ना कहीं रिस्ट्रिक्ट किया गया कि बैड क्वालिटी एक्सेप्ट नहीं होगी और 2014 से 2020 में एफर्ट्स किए गए और हमारा जो एक तरीके से कह सकते हैं कि एक्सपोर्ट के अंदर तो इंक्रीज़ हुआ ही है, लेकिन इंपोर्ट के अंदर कम हुआ, ये इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा यूनाइटेड अरब अमीरात और ऑस्ट्रेलिया ने जीरो ड्यूटी मार्केट पर दी है, तो इस हिसाब से भी आने वाले टाइम में हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि टॉय इंडस्ट्री में एक्सपोर्ट का जो हमारा रेट है वो और ज़्यादा बढ़ने वाला है। तो फिलहाल आज के the Hindu newspaper analysis में इतना ही। तीन सवाल जो पूछे गए हैं सभी कमेंट करिए।
कमेंट करने से पर्सनली मुझे कुछ बेनिफिट नहीं है, बट एक एक्टिव एंगेजमेंट होता है, हम सब मिलकर उसमें आगे बढ़ सकते हैं। थैंक यू ऑल, जय हिंद।